आज आप लोग के साथ बनाना केकी रेस्पी शेयर करने चारी हूँ सो चलिए देख लेते हैं कि मैंने इसके लिए क्या-क्या इंग्रिडियन्स यूज़ किया है पहले मुझे चाहिए half cup of oil, three eggs, maida, powder sugar, baking powder, vanilla essence and one banana चलिए अभी देख लेते हैं कैसे इसको बनाएंगे एक बाउल में पहले हम लोग तेल एड करेंगे उसके बाद सारे अंडों को एक-एक करके बाउल में एड करते जाएंगे अब लोग डाइडिक्ली एक को ऐसे तोड़के बाउल में एड मत कीजिएगा क्यूंकि अगर एग धड़ाब निकला तो एक का मेहनत सारा देकार जाएगा वे हम लोग एग्स और ओयल को एक साथ पीट कर लेंगे के बाद हम लोग एड करेंगे वान एन हाफ का पॉप मैदा अभी इसको अच्छी तरीके से कटन फोल प्रोसेस में हम लोग मिक्स करते जाएगे याद रखे एक ही डाइरेक्शन में इसको मिक्स करें नहीं तो आपका केक अच्छे से नहीं फूलेगा और सॉप्ट भी नहीं बनेगा अभी हम लोग वन टी स्पून ओफ बेकिंग पाउडर इसमें डालेंगे और वन कप अफ पाउडर शुगर इसमें एड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे बेटर का कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस तरह होना चाहिए इसमें हम लोग भी डालेंगे वनिला इसेंस अगर आपके पास वनिला इसेंस ना हो तो आप इसमें इलाइची पाउडर भी डाल सकते हो को लास टाइम अच्छे से मिक्स कर लीजे और इसको एक साइड में रख दीजे अभी हम लोग बनाना कट कर लेंगे अभी मैं एक फ्राइ पैन लोंगी और उस पे पाउडर शुगर डस्ट कर लोंगी लोगों ने जो बनाना कट करके रखा था उसको हम लोग यहां पे सजा देंगे और जो हम लोगों ने बैटर बना के रखा था उसको हम लोग यहां पे डाल देंगे यह अभी बेकिंग प्रोसेस में चलते हैं पहले मैं गैस में एक तवा चराऊंगी और गैस का फ्लेम अन कर दूंगी तवा गरम होते ही मैं फ्राइ पैन को तवा के उपर प्लेस करूंगी और उसके उपर एक लीड लगा के इसको धीमी आज में 20-30 मिनिट्स के लिए पकाऊंगी 20-30 मिनिट्स बात इसका लीड हटाएंगे और इसको चेक करेंगे कि यह कितना पका है हमारा केक बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है तो अभी हम लोग गैस का फ्लेम आफ करते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे मैंने इसको फैन के नीचे रखा है ताकि यह जल्दी से ठंडा हो जाए भी ही इसको हम लोग निकाल लेंगे और इसको पीसेस में काटके सर्फ कर लेंगे अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्रीज सब्सक्राइब करना मत भूलेगा इसके साथ जो बेल आइकन है उसको भी दबाके रखेगा ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ आप तब वो वीडियो सबसे पहले पहुचे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा और हाँ मुझे कॉमेंट में जरूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा मारा बनाना केक बनके बिल्कुल तयार हो चुका है तेखिये ये कितना टेस्टी लग रहा है देखने में इतना टेस्टी है तो खाने में तो और भी ज्यादा टेस्टी बना था ये घर में तो सबको पसंद आया आपको कैसा लगा? कॉमेंट में जरूर बताईएगा आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं मैरे निक्स वीडियो में तिल देन तडा